अप्रैल दो हज़ार बाईस में पूर्व मंत्री चौधरी निर्मल सिंह और इनकी बेटी चित्रा सरवारा ने आम आदमी पार्टी ज्वाइन की थी। दिल्ली के सी एम अरविंद केजरीवाल ने इनका पार्टी में आने पर जोर शोर से स्वागत किया था। चौधरी निर्मल सिंह ने अपनी हरियाणा डेमोक्रेटिक फ्रंट पार्टी यानी एच डी एफ का विलय भी उस समय आम आदमी पार्टी में कर दिया था। बता दें, चित्रा सरवारा आम आदमी पार्टी के प्रदेश उपाध्यक्ष रही हैं। फिलहाल खबर है कि आम आदमी पार्टी को एक तगड़ा झटका लगा है, क्योंकि पार्टी के वरिष्ठ नेता चौधरी निर्मल सिंह और इनकी बेटी चित्रा सरवारा ने गुरुवार को पार्टी से इस्तीफा दे दिया है। तो वहीं इनके पार्टी को छोड़ने के बाद कांग्रेस में शामिल होने के कयास लगाए जा रहे हैं। खबरें हैं कि पांच जनवरी को चौधरी निर्मल सिंह और चित्रा सरवारा कांग्रेस ज्वाइन कर सकते हैं। तो वहीं पूर्व मंत्री चौधरी निर्मल सिंह और इनकी बेटी अगर कांग्रेस में शामिल होते हैं तो गृहमंत्री अनिल विज की अंबाला कैंट और असीम गोयल की अंबाला शहर सीट पर दावा ठोक सकते हैं। आपको बता दें कि चौधरी निर्मल सिंह को एक समय उत्तर हरियाणा में बड़ा नाम माना जाता था। कांग्रेस से इन्होंने अपने सियासी सफर की शुरुआत की। फिलहाल इन्हें चौधरी भूपेंद्र सिंह Hooda के करीब माना जाता है। एक बार आपको बताते हैं चौधरी निर्मल सिंह के सियासी सफर के बारे में। उन्नीस सौ छिहत्तर से उन्नीस सौ अठहत्तर तक चौधरी निर्मल सिंह ब्लॉक युवा कांग्रेस के अध्यक्ष रहे। उन्नीस सौ अठहत्तर से उन्नीस सौ अस्सी तक चौधरी निर्मल सिंह कांग्रेस अंबाला के जिला प्रधान रहे। साल उन्नीस सौ अस्सी में युवा कांग्रेस के प्रदेश महासचिव बने। उन्नीस सौ बयासी से लेकर उन्नीस सौ नवासी तक रिकॉर्ड सात सालों तक चौधरी निर्मल सिंह युवा कांग्रेस हरियाणा के प्रधान भी रहे। उन्नीस सौ सतासी से उन्नीस सौ नवासी तक हरियाणा प्रदेश कांग्रेस कमेटी के अध्यक्ष रहे, जबकि साल दो हज़ार से लेकर दो हज़ार पाँच तक जिला कांग्रेस कमेटी के अध्यक्ष रहे। पूर्व मंत्री चौधरी निर्मल सिंह साल उन्नीस सौ बयासी, उन्नीस सौ इक्यानवे, उन्नीस सौ छियानवे और दो हज़ार पाँच में नागल विधानसभा से विधायक चुने गए और कई बार मंत्री बने। महज तैंतीस साल की उम्र में चौधरी निर्मल सिंह साल उन्नीस सौ छियासी में कैबिनेट मंत्री बने। भूपेंद्र सिंह Hooda के करीबी होने का फायदा चौधरी निर्मल सिंह को लोकसभा चुनाव दो हज़ार उन्नीस में मिला, जब Hooda कुरुक्षेत्र लोकसभा सीट से इन्हें टिकट दिलवाने में कामयाब रहते हैं, लेकिन मोदी लहर के चलते चौधरी निर्मल सिंह लोकसभा चुनाव हार जाते हैं। चार नवंबर दो हज़ार बीस को चौधरी निर्मल सिंह ने अपनी राजनीतिक पार्टी का गठन कर तैंतालीस साल बाद कांग्रेस को विधिवत रूप से अलविदा कह दिया था। चौधरी निर्मल सिंह ने अंबाला कैंट सीट से गृहमंत्री अनिल विज के खिलाफ अपनी बेटी चित्रा सरवारा को चुनावी मैदान में उतारने की मांग कांग्रेस हाईकमान से की थी। पूर्व सी एम भूपेंद्र सिंह Hooda ने भी चित्रा सरवारा को टिकट दिलवाने की भरपूर कोशिशें की, लेकिन अंबाला लोकसभा की सभी नौ विधानसभा सीटों के टिकट वितरण में कुमारी Selja की ही चली और चित्रा सरवारा को टिकट नहीं मिला। इसी बात से नाराज होकर निर्मल सिंह ने अंबाला शहर से अपनी दावेदारी ठोकी और बेटी चित्रा सरवारा को अंबाला कैंट सीट पर निर्दलीय उम्मीदवार के तौर पर चुनावी मैदान में उतारा। पिता पुत्री की इसी बगावत का नतीजा ये रहा कि दोनों ही सीटों पर कांग्रेस को हार का मुंह देखना पड़ा था। साल दो हज़ार उन्नीस में चौधरी निर्मल सिंह ने हरियाणा डेमोक्रेटिक फ्रंट पार्टी का गठन किया, तो इनके नेतृत्व में दो सालों से भी कम समय में हरियाणा डेमोक्रेटिक फ्रंट ने उत्तरी हरियाणा के विभिन्न जिलों में अपनी राज्य, जिला वार्ड और ग्राम इकाइयों का गठन किया था। हरियाणा डेमोक्रेटिक फ्रंट ने अंबाला शहर में साल दो हज़ार बीस में नगर निगम चुनाव लड़ा और दो पार्षद सीटों पर जीत हासिल की थी। तो चलिए आपको बताते हैं चौधरी निर्मल सिंह और चित्रा सरवारा की कुछ खास बातें। चौधरी निर्मल सिंह को साल उन्नीस सौ चौरानवे में हत्या के मामले में जेल जाना पड़ा था। एक करीब ढाई साल तक जेल में रहे। जेल से इन्होंने उन्नीस सौ छियानवे में निर्दलीय उम्मीदवार के तौर पर नागल विधानसभा से चुनाव लड़ा। निर्मल सिंह के पक्ष में उस समय एक तरफा माहौल था और ये विधायक चुने गए और दूसरे सभी उम्मीदवारों की जमानतें जब्त हो गई थी। उन्नीस सौ निन्यानवे में चौधरी निर्मल सिंह ने फिर से कांग्रेस में वापसी की। दो हज़ार पाँच में निर्मल सिंह फिर से विधायक चुने गए। दो हज़ार पाँच के चुनाव के बाद हुए परिसीमन के बाद निर्मल सिंह का हलका बदल गया था और इन्होंने साल दो हज़ार नौ का चुनाव अंबाला कैंट सीट से लड़ा। दो हज़ार अठारह में इन्होंने अपनी सियासी विरासत चित्रा सरवारा को दे दी थी। चित्रा सरवारा अखिल भारतीय महिला कांग्रेस की महासचिव रही हैं। महिला कांग्रेस के राष्ट्रीय सोशल मीडिया इंचार्ज भी रह चुकी हैं। साल दो हज़ार तेरह में चित्रा सरवारा ने सियासत में कदम रखा था और साल दो हज़ार तेरह में पहला चुनाव लड़ा था। चित्रा सरवारा ने पहला चुनाव नगर निगम का लड़ा था और ये चुनाव जीता भी था। अठारह मार्च उन्नीस सौ पचहत्तर को अंबाला कैंट में जन्मी चित्रा सरवारा एक राजनीतिक के अलावा एक प्रोफेशनल डिजाइनर और सोशल वर्कर भी हैं। दो हज़ार दस में हुए कॉमनवेल्थ गेम्स में इन्होंने डिजाइन मैनेजर के तौर पर काम किया और तब इनके कौशल और इनके काम को काफी सराहा गया था। साल दो हज़ार सोलह में चित्रा सरवारा हरियाणा प्रदेश महिला कांग्रेस कमेटी की वरिष्ठ उपाध्यक्ष बनी और साल दो हज़ार सत्रह में इन्हें ऑल इंडिया महिला कांग्रेस का सोशल मीडिया इंचार्ज बनाया गया। चित्रा सरवारा ने साल दो हज़ार उन्नीस का चुनाव निर्दलीय उम्मीदवार के तौर पर अंबाला कैंट से लड़ा और तकरीबन छियालीस हजार वोट हासिल किए थे। हालांकि चर्चाओं में है कि पांच जनवरी को चित्रा सरवारा और इनके पिता वरिष्ठ कांग्रेस नेता के सी वेणुगोपाल के समक्ष कांग्रेस का दामन थाम सकते हैं, लेकिन अभी तक आधिकारिक रूप से कोई खुलासा नहीं हुआ है। लेकिन अब तस्वीरें पांच जनवरी को ही साफ हो पाएंगी। बड़ा सवाल ये भी है कि चित्रा सरवारा और चौधरी निर्मल सिंह की आम आदमी पार्टी छोड़ने से इस पार्टी पर कितना असर होगा, क्योंकि देखा जाए तो आम आदमी पार्टी में जनमत हासिल किए हुए नेता बहुत कम हैं और इन्हीं चेहरों की बदौलत कहीं ना कहीं आम आदमी पार्टी के नेता ये कहते नजर आते हैं कि वो हरियाणा में सरकार बनाएंगे। लेकिन चित्रा सरवारा और चौधरी निर्मल सिंह आम आदमी पार्टी को अलविदा कह चुके हैं। अब देखते हैं आम आदमी पार्टी के नेताओं की ओर से क्या कुछ प्रतिक्रिया सामने आती है और इनके कांग्रेस में जाने पर पत्ते कब तक खुल पाते हैं। आपका क्या सोचना रहेगा, राय रखें। साथ ही चौकरदे की खबरों के लिए बने रहिए हरियाणा तक के साथ। ब्यूरो रिपोर्ट, हरियाणा तक।